हेलो, वेलकम बैक. आज मैं आपको ना बिल्कुल सिंपल तरीके से आ, दो मीटर कपड़े में पैंट ट्राउज़र जो लेडीज़ पैंट ट्राउज़र होता है वो आपको cutting करके बताऊंगी सिर्फ दो मीटर कपड़े में। तो ये दो मीटर कपड़ा है, वैसे मैंने इसकी ड्राफ्टिंग कर ली है तो फिर मैं आपको सिंपली आपको समझ आएगा और मैं बताऊंगी आपको। और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी हैं जो मैं आपको बताऊंगी कि जो कभी-कभी होता है ना कि जो हमारा ट्राउज़र होता है या कभी साइड से या कभी नीचे से ना उठता है पहनने के टाइम पे, तो वो उठेगा नहीं। उसके लिए बहुत बहुत सारे आपको टिप्स दूंगी मैं इसमें, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो ना ये देखो, ये दो मीटर कपड़ा है, मैंने इसको डबल फोल्ड किया हुआ है, ठीक है, इस तरीके से। और अब करते हैं इसकी मेजरमेंट। जो मुझे ट्राउज़र की लंबाई चाहिए वो थर्टी सिक्स एंड हाफ चाहिए या थर्टी सेवन भी लगा सकते हैं। और और उसके अलावा थर्टी सेवन इंच ये है, उसमें से डेढ़ इंच माइनस करना है, जो कि हम ऊपर बेल्ट अलग से लगाएंगे, डेढ़ इंच की बेल्ट लगाएंगे। तो डेढ़ इंच का इस तरीके से ऊपर की ओर निकाल देना है, इस तरीके से डेढ़ इंच जो है बाहर की ओर निकाल देना है, जितनी हमको बेल्ट लगानी है उतना, ठीक है। उसके बाद जितनी भी आपके ट्राउज़र की लेंथ हो, जितनी भी आप रखना चाहते हो, वहाँ पे ये देखो, यहाँ पे ये रखा है मैंने thirty six and half total length इसकी जो है ट्राउज़र की मैं रखने वाली हूँ, ठीक है। तो थर्टी सिक्स एंड हाफ पे मैंने मार्क लगाया हुआ है, तो ये वाला थोड़ा डार्क कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। और उसके बाद ये मैंने लिया है डेढ़ इंच, दो इंच ही लिया है मैंने इसकी पट्टी फोल्ड करने के लिए, नीचे से जो मोरी होती है वो फोल्ड करने के डेढ़ इंच भी ले सकते हैं, दो इंच भी ले सकते हैं, तो मैंने दो इंच रखा है। और उसके अलावा अब क्या करना है, अब पहले यहाँ ऊपर की साइड चलते हैं। ये जो आप मार्क देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे हिप का जो मार्क लिया है वो लिया है साढ़े ग्यारह इंच तक का, ठीक है, साढ़े ग्यारह इंच। यहाँ पे ना ये जो कनी होती है यहाँ पे ऐसे मार्क कर लिया है, क्योंकि ये कनी वाला कपड़ा जो है ना हमको कट cutting करना है, क्योंकि ये कनी जो होती है फिर जब हम सिलाई करेंगे इसको, क्योंकि मैं ना ये अस्तर कट कर रही हूँ, चाहे अस्तर हो चाहे सिंपल आप ट्राउज़र कट करें तो वो जो तरीका है, मेथड है वो सेम है। तो ये कनी को हमेशा निकाल देना होता है, चाहे वो मेन फैब्रिक की हो या फिर अस्तर की हो। तो उसके अलावा डेढ़ इंच, सॉरी साढ़े ग्यारह इंच मैंने इसकी ये रखी है, ठीक है। अब ये मैं पहले फ्रंट पार्ट कट कर रही हूँ, तो मैंने इसको सिर्फ डबल फोल्ड किया हुआ है कपड़े को। साढ़े ग्यारह इंच रखी है, रखा है ये इसकी जो हिप या जो भी आप बोलें, हिप या कमर साइड। और इसी तरीके से यहाँ पे अगर ये आपने ग्यारह साढ़े ग्यारह इंच रखी है तो यहाँ पे ये रखनी है ग्यारह इंच। तो मतलब ये टोटल जो जितनी भी आपकी हिप लेंथ हो ना उसका फोर्थ पार्ट मैंने यहाँ पे रखा है साढ़े ग्यारह इंच, ठीक है। एक इंच आप एक्स्ट्रा रख सकते हैं सिलाई के लिए। तो आ, उसके अलावा अगर आपको नहीं भी रखना है तो भी चल जाता है क्योंकि हम जो इसकी बैक साइड cutting करेंगे ट्राउज़र की, उसमें हम थोड़ा सा मार्जिन दे दे देंगे। और इसके अलावा भी आपको थोड़ा खुला रखना है तो आप इसमें भी रख सकते हैं मार्जिन। क्योंकि इसका रीज़न ये होता है क्योंकि जब ये ट्राउज़र cutting हो जाता है उसके बाद आपको कुछ हल्का फुल्का टाइट हो जाए तो आप आराम से उसको खोल सकते हैं। खुला हो गया तो आप सिलाइयाँ लगा सकते हो, अगर टाइट हो गया तो फिर इसका कोई भी इलाज नहीं होता है। तो साढ़े ग्यारह इंच मैंने ऐसे लिया है इसका बेल्ट पार्ट, तो और ग्यारह इंच मैंने इसका इस तरीके से लेंथ में इसका जो आसन होता है वो लिया है। तो हमेशा आधा इंच कम लेना, इस जितना ये लिया है उससे आधा इंच ये वाला कम लेना है, ठीक है। और ये ग्यारह इंच लिया है। उसके अलावा यहाँ तक ग्यारह इंच आता है और ढाई इंच मैंने आगे की ओर मार्क किया है। ये जो क्रॉच एरिया है यहाँ तक, ये वाला मार्क है, ये वाला नहीं है, ये मिस्टेक से लग गया था, ये वाला मार्क है साढ़े ग्यारह इंच, ठीक है। अब ये जो मार्क है यहाँ से लेके यहाँ तक टोटल ये फोर्टीन इंच बनता है, चौदह इंच बनता है। तो इसका हाफ लगा लिया सात इंच। अब यहाँ से ना आप ध्यान से देखना, यहाँ पे बहुत ही अच्छी आपको ट्रिक बताऊंगी मैं। तो ये हो गया सात इंच, यहाँ पे हाफ हो गया, ठीक है। अब चलते हैं नीचे, ये जो ट्राउज़र की मोरी है उस तरफ। ये वाला मार्क लगाया था मैंने, ये जो हाफ वाला जो मैंने अभी आपको बताया, तो ये जो ये वाला हाफ वाला मार्क आया है चौदह इंच का था ये यहाँ पे टोटल, तो इसका हाफ तक जो आता है वो आता है सात इंच, ठीक है। तो सात इंच का ही मार्क हमको या जितना आपने लेंथ रखी है वहाँ पे मैंने ये मार्क किया था, इसकी जो ट्राउज़र की लेंथ रखी थी टोटल प्लस दो इंच एक्स्ट्रा रखा था, तो ये यहाँ पे मैंने मार्क किया हुआ है। ये दो इंच एक्स्ट्रा वाला है, ये टोटल लेंथ वाला मार्क है इसका, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ से सात इंच हमको रखना है। ये कन्नी वाला पार्ट है, इसको इसको छोड़ के जैसे ऊपर छोड़ा है सेम उसी तरीके से, तो सात इंच का मैंने यहाँ पे मार्क किया है, सात इंच मार्क कर, कर लिया है। उसके बाद आप यहाँ पे इसको ऐसे सीधी लाइन भी लगा सकते हैं, ये वाले मार्क तक मैंने लगाई नहीं थी, तो इसको आ, किसी स्केल की हेल्प से यहाँ से यहाँ तक ऐसे सीधी लाइन लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, अब ये जो हमने बीच वाला सात इंच का ये जो मार्क लगाया है, ठीक, यहाँ से हमको रखनी है मोहरी, कितनी आपको खुली रखनी है। जैसे मैं इसकी रख रही हूँ साढ़े नहीं सात इंच ही रखूँगी, साढ़े सात नहीं, सात इंच रखूँगी तो सात का हाफ हो जाता है साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच के बाद साढ़े तीन इंच हमको यहाँ पे मार्क लगाना है, ठीक है, यहाँ पे, और साढ़े तीन इंच ही यहाँ पे मार्क लगाना है। अब यहाँ पे समझने वाली बहुत ही एक अच्छी बात है आपके लिए।
जो मैंने ये जो मार्क लगाया है, साढ़े तीन इंच यहाँ पे, साढ़े तीन इंच यहाँ पे, यहाँ तक साढ़े तीन इंच होता है, ठीक है, साढ़े तीन इंच यहाँ पे यहाँ पे हो गया टोटल हमारा सात इंच, जितना भी हमको ये सात इंच का जितनी मुझे ये मोरी खुली रखनी है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपकी पैंट यहाँ से उठे नहीं, आसन से उठे नहीं पहनने के टाइम पे, उसका आपने क्या करना है, ये वाला साढ़े तीन, यहाँ से ये वाला जो है ये मार्क है हमारा और यहाँ तक साढ़े तीन इंच है, ठीक है, और दूसरा साढ़े तीन इंच वाला ये वाला मार्क है। तो हमको क्या करना है, एक इंच आगे की ओर बढ़ा देना है इसको। इसको यहाँ पे जो साढ़े तीन वाला मार्क लगाया था ना, इससे एक इंच मार्क लगा देना है यहाँ पे, ठीक है। और सेम इसी तरीके से ये जो साढ़े तीन इंच का मार्क लगाया है ना, ये वाला, इसको भी एक इंच कम कर देना है। यहाँ से एक इंच कम करके यहाँ पे मार्क आ गया, ठीक है। और यहाँ से एक इंच इस साइड बढ़ा देना है, एक इंच इस साइड, इसको भी इधर बढ़ा देना है, इसको भी इधर बढ़ा देना है। मतलब सात इंच हमको पूरा रखना है। जो हमने ये साढ़े तीन इंच इधर, साढ़े तीन इंच इधर लगाया था मार्क, उसको बस थोड़ा सा ये वाले मार्क को एक इंच इधर कर दिया और इस वाले मार्क को एक इंच इधर कर दिया। तो ना ये ये जो तरीका है ना, आप ये ज़रूर यूज़ करना, बहुत सिंपल है। मैं फिर से आपको बता देती हूँ कि ये जो सेंटर वाली हमने लाइन लगाई थी, इसके साढ़े तीन इंच इधर लिया था, साढ़े तीन इंच इधर लिया था मोहरी के लिए। टोटल सात इंच मोहरी रेडी रखनी थी मुझे, ठीक है। तो एक इंच अब क्या करेंगे, इसमें से आगे कर देंगे, कम यहाँ से छोटा कर देंगे और यहाँ से एक इंच आगे की ओर बढ़ा देंगे, ठीक है। तो ये कर लिया। फिर उसके बाद ये जो लगाया है, बढ़ा के मार्क लगाया है, इससे यहाँ से लेके आसन तक इसको मार्क कर देना है। ये जो आसन का हमने मार्क लगाया था ये वाला, यहाँ तक इसको ऐसे मार्क कर देना है, जैसे मैंने ये किया हुआ है, ठीक है। सिंपल मार्क करना है, कोई यहाँ इसको शेप फट्टी की ज़रूरत नहीं है, शेप फट्टी नहीं चाहिए, बस सिंपली यहाँ से लेके यहाँ तक आपको ये इंची टेप की हेल्प से या किसी बड़े स्केल की हेल्प से ऐसे ही इसको मार्क कर देना है, ठीक है। और सेम उसी तरीके से ये जो हमने ग्यारह इंच लिया था, तो मैंने यहाँ पे जितना ये आसन लिया था ना, ये वाला जितना हमने ये मैंने ग्यारह इंच रखा था क्रोच एरिया, तो यहाँ पे भी एक मैंने मार्क लगा दिया था ग्यारह इंच का, ठीक है। जितना ये है इसके बिल्कुल सामने एक मार्क लगा दिया था यहाँ पे, ठीक है। और इसको लगा लेना है पहले मार्क को, फिर यहाँ तक इसकी कटिंग करनी है। और फिर वो जो नीचे हमने ऐसे करके यहाँ तक ये मार्क लगा लिया है, अब वो वाला जो साढ़े तीन इंच मार्क का जो आगे बढ़ाया हुआ था मैंने, वहाँ से लेके वहाँ तक ये यहाँ तक इसको मिला देना है। ये जो है यहाँ पे ये ग्यारह इंच जितना ये आसन रखा था ना, लेंथ रखी थी आसन की, क्रॉच एरिया रखा था, बस उतना ही ये इसके बिल्कुल सामने मार्क किया है। और यहाँ तक हमको इसको ऐसे मार्क कर देना है, ठीक है। यहाँ पे भी आपको शेप पट्टी की ज़रूरत नहीं है, आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो, बट आप सिंपली इसको सीधी लाइन यहाँ पे ऐसे ड्रॉ कर दो।
ठीक है, अब जैसे जैसे ये हमने लाइन ड्रॉ की हुई है, ये वाली और वो वाली, सेम उसी तरीके से हम इसको कटिंग कर देंगे। और अगर आपको जो बैक वाला पार्ट है उसमें से आपको बढ़ा के नहीं रखना है, मार्जिन नहीं रखना है हम, क्योंकि हमेशा आपने देखा होगा कि हम जो बैक वाला पार्ट होता है एक से डेढ़ इंच इससे बढ़ा के रखते हैं, ऐसे कटिंग करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको आपको वहाँ पे आप एक इंच बढ़ा के रख सकते हैं, बाकी का जो है ये सिलाइयों में से आधा आधा इंच का जो सिलाई मार्जिन है वो यहाँ पे रख सकते हैं। और यहाँ पे भी एक आपको ट्रिक दे देती हूँ मैं, बिल्कुल ये जो हमने मार्क लगाया है यहाँ पे, ये वाला जो हमने गोलाई दी है, ठीक है, यहाँ से ना हमको ये आधा इंच ऊपर की ओर ले लेना है, इतना आधा इंच का मार्क लगा के ऐसे इसको टेढ़ा कटिंग करेंगे ऐसे। तो यहाँ से कटिंग होगी इसको ऐसे, इसको हम लोग ऐसे करेंगे, ठीक है, ऊपर की ओर नीचे से लेके यहाँ से घुमा के ऊपर की ओर ले आना है ऐसे, ठीक है। यहाँ तक तो हम इसको सीधा ही रखेंगे, इसको बस यहाँ यहाँ से ऐसे सीधा कटिंग नहीं करेंगे, यहाँ से ऐसे कटिंग नहीं करेंगे, ठीक है, यहाँ से ऐसे करेंगे फिर ऐसे कर देंगे इसको। तो मैं इसको कटिंग करके बताती हूँ आपको। सबसे पहले यहाँ से कटिंग करेंगे, ठीक है, इसको हल्का सा ऊपर की ओर ऐसे ले जाएंगे। इसका ना बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि जब इसको सिलेंगे ना उसके बाद आपको पता लगेगा पहनने के बाद कि ये सब छोटी-छोटी चीज़ें करने से कितना फ़ायदा हुआ है कि आपका जो आ, पैंट है वो उठेगा नहीं बिल्कुल भी। मैं थोड़ा-थोड़ा बिल्कुल आधे इंच से भी कम थोड़ा बाहर की ओर कटिंग कर रही हूँ इसको। यहाँ से भी थोड़ा सा बाहर की ओर से कटिंग करूँगी, मार्क से थोड़ा सा बाहर कटिंग करूँगी, या तो फिर आप आधा इंच या थोड़ा सा कम उससे इस तरीके से इसको कटिंग कर सकते हैं, मार्क भी लगा सकते हैं। अगर आपको कटिंग करने में ऐसे एक्स्ट्रा कटिंग करने में दिक्कत आए तो आप इसको मार्क भी कर सकते हैं। यहाँ से प्रॉपर कटिंग करनी है। यहाँ पे मैंने हल्की से इसको राउंड शेप दिया है, यहाँ से आधा इंच, आधा से पौना इंच तक की, यहाँ से लेके यहाँ तक राउंड शेप में दी है, क्योंकि ये इसकी फिर शेप बहुत अच्छी आती है हिप से और ये कमर तक ऊपर से बहुत अच्छी इसकी शेप आती है। अगर ऐसे हल्का सा आधा से पौना इंच हम इसको इस तरीके से काटेंगे। तो यहाँ पे इसका जॉइंट था, इसको अलग अलग कर लेती हूँ।
तो इस तरीके से ये जो है फ्रंट पार्ट जो है, फ्रंट पार्ट के दो पीस कट हो गए हैं ऐसे, ठीक है। वैसे तो मैंने ट्राउज़र की कटिंग और स्टिचिंग के वीडियो अपलोड किए हुए हैं यूट्यूब पे, तो मैं बस इसका आपको इसका वीडियो इसलिए शेयर कर रही हूँ आपके साथ क्योंकि इसमें बहुत सारे ये जो है ना नए टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कई बार ऐसे उठता है किसी का ट्राउज़र यहाँ से उठता है पहनने के टाइम पे या कंफर्टेबल नहीं होता है, तो आप ये टिप्स एंड ट्रिक्स को अगर फॉलो करोगे तो बहुत ही अच्छी फिटिंग आएगी। तो मैंने ये डबल फोल्ड में दूसरा वाला पार्ट जो है इसके नीचे बिछा लिया है और ये जो कटिंग किया है इसके ऊपर बिछा लिया है। अब क्या करना है, ये वाला जो आसन वाला पार्ट है ना, यहाँ से वैसे है ही ये डेढ़ इंच, तो दो इंच है, हम इतना ही इसको रख लेंगे। दो इंच का, दो इंच बढ़ा के काटना होता है बैक वाली साइड से, ठीक है। तो यहाँ तक ये दो इंच आता है, डेढ़ इंच भी रख सकते हैं अगर हैवी साइज़ बना रहे हैं। हैवी साइज़ थोड़ा सा ये जो अस्तर का कपड़ा होता है उसकी चौड़ाई कम होती है, तो पहले आप चेक कर लें कि बन रहा है या नहीं बन रहा है। ज़्यादा हैवी साइज़ इससे थोड़ा सा आपको चेक करके बनाना पड़ेगा। तो ये वाला साइज़ है, इससे कम साइज़ के आप बना सकते हैं आराम से। और ये जब अगर आप हैवी साइज़ बना रहे हैं तो यहाँ पे दो से ढाई इंच बैक का पार्ट होता है वो उठा के कटिंग होता है, ठीक है। दो से ढाई इंच, तीन भी रख लेते हैं ज़्यादा हैवी है तो, ठीक है। अब यह ये जो आसन वाली साइड है यहाँ से मैंने दो इंच रखा है और दो इंच यहाँ से भी रखूँगी मैं, दो इंच यहाँ से बढ़ा के रख लेना है और दो इंच का मार्क यहाँ पे भी लगाएंगे। यहाँ तक हो गया। और ये वाला मार्क जो है इसको ऐसे सीधा कर देंगे, ठीक है। अब इसको भी ऐसे ही सीधा कर देंगे यहाँ तक। मुझे पता है ये ढाई इंच रखा था और ये मैंने दो इंच रखा था, आप चाहो तो इसको ढाई इंच कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। चलो ढाई इंच ही रख देती हूँ। वैसे ये दो इंच में भी बहुत अच्छी कटिंग हो जाता है, अगर ये ढाई इंच है दो इंच है तो भी हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो अब ये जो यहाँ तक जो मार्क लगाया है ये वाला, तो यहाँ से लेके ये वाला जो साइड वाली साइड में है ना, यहाँ से ऐसे रखना है, ऐसे किसी भी स्केल को इसको ऐसे इसको जो है ड्रॉ कर लेना है, इसको मार्क लगा लेना है यहाँ पे ऐसे, तो इसकी ऐसे कटिंग होगी।
देखिए तो यहाँ ये जो साइड वाला पार्ट है, यहाँ से मिला के रखना है और यहाँ पे जो आसन वाली साइड है, यहाँ पे दो इंच मैंने ऊपर की ओर बढ़ाया है और यहाँ पे भी दो इंच बढ़ाया है। तो इसको सीधा ऐसे दो ऐसे दो, इसको सीधा कर दिया और यहाँ पे इसको दो इंच का मार्क लगा के यहाँ पे बढ़ा दिया, ठीक है। अब इसको फिर यहाँ पे सीधा कर दिया, ऐसे सीधा कर दिया और अब यहाँ से ये दो इंच का यहाँ से ऐसे यहाँ तक इसको मिलाना है, यहाँ पे बराबर आना चाहिए, ठीक है। यहाँ से सिर्फ ये आसन की साइड से ही इसको उठा के काटना होता है। और अब ये जो ये वाली साइड है नीचे, यहाँ पे भी हम डेढ़ से दो इंच बढ़ा के रखते हैं, पर इसमें आज मैं आपको बताऊंगी अगर आप एक इंच भी बढ़ा के रखोगे ना तो भी आपकी बहुत ही अच्छी परफेक्ट फिटिंग आएगी ट्राउज़र की। तो एक इंच रख लो, या जो वो आपकी इच्छा है डेढ़ इंच भी रख सकते हैं। तो अब इसको यहाँ से यहाँ पे थोड़ा सा ये बढ़ता है ऐसे मार्क करके, या फिर यहाँ से ऐसे रख के इंच टेप यहाँ तक ऐसे इसको मार्क कर लेना है, जहाँ पे डेढ़ इंच तक का, ये एक इंच का सॉरी हमने मार्क लगाया है ऐसे। तो यहाँ से थोड़ा सा ब्रॉड हो जाएगा, क्योंकि ये आसन हमको ब्रॉड ही चाहिए होता है, क्योंकि अगर ये कम कट गया ना, ये चीज़ अगर कम पड़ गई तो आपका पूरा जो फैब्रिक है वो ख़राब हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक इंच रखा है, यहाँ पे ऐसे, यहाँ पे एक इंच का मार्क लगा लेना है पहले इधर जितना ये वाला है, ठीक है। मार्क लगा के यहीं से ये जो आसन का मार्क होता है इसके ऊपर ऐसे करके इसको कर लेना है। तो जितना भी आ जाए आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। बस जैसे जैसे हमने मार्क लगाया है वैसे वैसे इसकी कटिंग कर लेनी है। यहाँ पे भी इसको गोलाई में शेप दे देनी है थोड़ी सी, जैसे इसको दी हुई है सेम उसको, इसको भी हल्का सा ऐसे बढ़ा के कटिंग करेंगे, ऐसे ऐसे कटिंग करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इसके बराबर का ही कटिंग करना है, इसमें यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा नहीं रखना। यहाँ पे जैसे हमने ये वाला तिरछी लाइन लगाई थी, ऊपर का नीचे का पार्ट जो उठा के कटिंग करना है, इसको भी ऐसे ही कट कर लेना है। यहाँ से सिंपल जैसे है वैसे ही। तो ये जो है ट्राउज़र टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आपको मैंने कटिंग करके बताया है, बहुत सारी नई चीज़ें बताई हैं। अगर इन चीज़ों को आप फॉलो करोगे तो आपका ट्राउज़र पैंट कभी भी अनकंफर्टेबल नहीं होगा और बहुत ही अच्छी कटिंग होगी। यहाँ से उठेगा नहीं जब आप पहनोगे तो मोरी से जो उठता है नीचे वाली साइड से वो उठेगा नहीं आसन से। तो ये वाली यहाँ, ये वाली ट्रिक ट्रिक और जो मैंने नीचे से जो बताई है आपको वो वाली ट्रिक मोहरी वाली ट्रिक, वो आप ज़रूर फॉलो करना और बनाना और मुझे बताना कि इस ट्रिक से आपका जो ट्राउज़र है वो कैसा बना है। तो इसको बनाना और मुझे बताना कमेंट में। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, मेरे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको अच्छे लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके जाना। मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching. Sorry, आपको एक चीज़ और बतानी थी, इसकी बेल्ट डेढ़ इंच जितना ये कपड़ा ये है और पीछे का है, डेढ़ इंच की वो बेल्ट कटिंग कर सकते हैं। सिंपल है। और अगर आपको इसकी बेल्ट cutting आपको देखनी है, इसकी ट्राउज़र की पूरी कटिंग और दूसरी वीडियो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। उसमें बेल्ट की कटिंग करना भी मैंने बताया है। तो थैंक यू.